Good morning and welcome everyone. दोस्तों आज है October 8, फ्राइडे का दिन है और हम लोग करने वाले हैं The Hindu Newspaper की एनालिसिस। मेरा नाम है Sitendar चौधरी और रोज की तरह आपके लिए कुछ सिलेक्टेड टॉपिक्स मैं यहाँ पे लेके आया हूँ। एक बार देख लेते हैं ब्रीफली हम लोग कौन-कौन से टॉपिक आज करने वाले हैं। पहला टॉपिक रहेगा वो Nobel प्राइज के बारे में रहेगा। देखिए Nobel प्राइज की आजकल बाहर आई हुई है, मेडिसिन में मिल चुका है, फिजिक्स में, केमिस्ट्री में। अभी बात है लिटरेचर की, तो किसको मिला है इसके बारे में थोड़ा हम लोग जानेंगे। आगे रहेगा आपका सुप्रीम कोर्ट ने क्वेश्चन किया है कि जो EWS यानी कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन को जो सरकार ने 10% कोटा दिया है उसके ऊपर सरकार ने, सरकार को सुप्रीम कोर्ट ने कुछ सीरियस क्वेश्चंस पूछे हैं, तो इसके बारे में आपको यहाँ पे हम कुछ जानकारी देने की कोशिश करेंगे। आगे रहेगा speaker approaches Supreme Court against high court order on, on Roy disqualification. ये किसके बारे में बात करता है? एंटी डिफेक्शन लॉ के बारे में बात करता है, यानी कि शेड्यूल 10, ठीक है। इस शेड्यूल के बारे में जानेंगे, एंटी डिफेक्शन के बारे में आपको बताऊंगा क्योंकि ये करंटली न्यूज में है, इसके बारे में थोड़ा इन्फॉर्मेशन दूंगा। आगे कहता है seeding a data revolution in Indian agriculture, ये आज का एडिटोरियल है, ठीक है। इसको मैं एक्सप्लेन नहीं करूंगा, ये आपकी खुद की सेल्फ रीडिंग के लिए है। हम जो एडिटोरियल एक्सप्लेन करने वाले हैं वो रहेगा बैड बैंक वाला। बैड बैंक एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि एनपीए और बैड बैंक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके Prelims के लिए भी और Mains के लिए भी। Mains के लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि आप अगर देखोगे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन का एनालिसिस करोगे तो आपके 40 टू 50% क्वेश्चन सिर्फ और सिर्फ मनी और बैंकिंग से आते हैं। तो इसके रिगार्डिंग कोई भी अगर आपका चैप्टर होता है तो टॉपिक होता है वो बिल्कुल छूटना नहीं चाहिए। आगे कहता है कि आईआईटीएम, अ, ने स्टडी किया है कि कावेरी रिवर के अंदर जो पोल्यूशन पाया गया है उसके रीजंस क्या क्या हैं, इसके बारे में जानने की कोशिश करेंगे कौन कौन से रीजंस हैं। थोड़ा सा आपको मैं कावेरी रिवर के बारे में बताऊंगा। आगे कहता है कि Supreme Court not to intervene the plea of NPA. देखिए, अ, सुब्रमण्यम स्वामी जी इस केस को लेकर इन्वॉल्व हैं, थोड़ा सा उसके बारे में जानेंगे। और इसके बहाने हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग करने वाले हैं सेपरेशन ऑफ पावर वाला टॉपिक, ठीक है। देखिए न्यूज़ तो ये तो बहाना है, टॉपिक हमारा सेपरेशन ऑफ पावर है। आगे करेंगे the World Bank retains India की जो 2022 के लिए ग्रोथ होने वाली है उसको 8% इन्होंने फिक्स कर दिया है। इसके अंदर बेस इफेक्ट क्या होता है, इसके रीजंस कौन-कौन से हैं, थोड़ा सा आपको बताऊंगा और फ्यूचर फोरकास्ट के बारे में बताऊंगा। और आज हम लोग करने वाले हैं दो क्वेश्चंस अपने Mains के पर्सपेक्टिव से, ठीक है। एक एडिटोरियल यहाँ पे मेंशन नहीं किया गया है बाई मिस्टेक, वो आप नीचे जाके देख लेना क्योंकि, क्योंकि वहां से भी एक Mains का क्वेश्चन बना है। तो देखिए आपको मैं सजेस्ट करना चाहूँगा कि जो भी हम लोग यहाँ पे क्वेश्चन डिस्कस करते हैं Mains वाले, आप उसको ज़रूर लिख लिया करो अपनी नोटबुक में, क्योंकि यही देखिए आप अगर आप साल भर में अगर आप देखते रहते हो ना तो आपके बहुत सारे 200 के लगभग आपके Mains के क्वेश्चन इकट्ठे हो जाएंगे। और भैया अगर एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से आ जाता है और आएगा भी ज़रूर, तो उस टाइम, उस टाइम आप इसको एक अच्छी पोजीशन में होगे अटेम्प्ट करने के, ठीक है। और अगर यहाँ से क्वेश्चन आता है एनालिसिस से तो thank you बोल देना, मन करे तो चाय भी पिला देना, ठीक है। चलिए पहला टॉपिक है वो है तंजानिया के नोवेलिस्ट हैं। तो पहले तो आप इनका, इनकी कंट्री पता होनी चाहिए, तंजानिया। ये पैदा तंजानिया में हुए थे लेकिन अभी रहते ये ब्रिटेन में हैं, क्योंकि 1960s में ही ये ब्रिटेन में चले गए थे because of the violence in Tanzania. लिखते इंग्लिश में है, हालांकि इनकी जो मदर टंग है वो स्वाहिली है। स्वाहिली अफ्रीका में बहुत मेजर पॉपुलेशन के द्वारा बोली जाती है, लेकिन लिखते ही इंग्लिश में है। अच्छा, यहाँ पे जो पिक्चर है वो इनकी नहीं है, ये जिनको अभी Nobel प्राइज मिला है उनका नाम है मिस्टर गुरनाह, मिस्टर गुरनाह, लेकिन ये पिक्चर उनकी नहीं है। ये पिक्चर है मिस्टर वोल सोयिंका, मिस्टर वोल सोयिंका। अब मैंने ये पिक्चर आपको क्यों दिखाई है, क्योंकि आज तक की हिस्ट्री में सिर्फ ये दो ही ऐसे नॉन वाइट पर्सन रहे हैं जिनको Nobel प्राइज मिला है, इसीलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो थोड़ा सा आपको वोल के इनका नाम पता होना चाहिए, दैट्स इट, ठीक है। और, अ, इंग्लिश में लिखते हैं, इनकी दो बुक आपको बता देता हूँ। एक बुक ना का नाम इनका पैराडाइज, बहुत शानदार बुक है। अ, सेक-, वर्ल्ड वॉर सेकेंड वन के दौरान इसको, अ, उस समय की कहानी बताती है आपको। और एक बुक है इनकी डिजर्शन, ये डिजर्शन बुक भी जो है, अ, बुकर प्राइज के लिए नॉमिनेट हुई थी, तो इनको मिला है Nobel प्राइज, ठीक है। कहाँ से बिलोंग करते हैं? तंजानिया से। तंजानिया कहाँ पे है? अफ्रीका में है तंजानिया। आपके सामने है तंजानिया का मैप, देखो ये रहा तंजानिया, और ये रही आपकी ऊपर लेक विक्टोरिया ना, the largest lake Victoria. Tanzania के बाद लोकेशन आप थोड़ा सा देख लेते हैं ज्योग्राफी के पर्सपेक्टिव से। देखिए ये तंजानिया है और तंजानिया को कौन कौन सी कंट्री सराउंड करती हैं, यहाँ पे आपका आ जाता है कीनिया, यहाँ पे आपका आ जाता है युगांडा, रवांडा, बुरुंडी, इधर आता है कोंगो, इधर आता है जाम्बिया, और ये आता है आपका मलावी और मोजाम्बिक, और इस तरफ आपका आ जाता है इंडियन ओशियन, इंडियन ओशन, ठीक है। यहाँ पे जो आपको लेक नजर आ रही है ये है लेक तांगायिका, और ये लेक है आपकी नयासा, ठीक है। और इधर आपकी लेक आ जाती है लेक विक्टोरिया। जो आपकी नाइल रिवर होती है वो भी लेक विक्टोरिया से ही ओरिजिनेट होती है, ठीक है। चलिए, और यहाँ पे जो विक्टोरिया वाटरफॉल है that is the largest waterfall in India, है ना, और in sorry in the world. India में कौन, अच्छा चलो नाम जब मेरे मुंह से निकल ही गया है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता दो कि इंडिया में जो है वो लार्जेस्ट वाटरफॉल कौन सा है और कौन सी रिवर पे है, ठीक है, इंडिया वाले पर्सपेक्टिव से। चलो कमेंट सेक्शन में लिखना शुरू करो जल्दी से जल्दी। एनीवेज, आगे वाले न्यूज़ क्या कहती है, देखिए भैया सुब्रमण्यम स्वामी जी ने क्या किया सुप्रीम कोर्ट में। सुब्रमण्यम स्वामी जी एक्चुअली परेशान है इस सरकार से, है ना। देखो कोई पॉलिटिक्स में लोग नहीं जाएंगे, लेकिन एक्चुअल में वो परेशान है। वो सरकार को बार बार सजेशन करते रहते हैं कि कैसे इकोनॉमी को ट्रैक पे लेके आना है, कैसे हमारे जीडीपी को इम्प्रूव करना है एंड ऑल दैट। तो इस बार मिस्टर सुब्रमण्यम स्वामी जो हो एनपीए को लेके काफ़ी कंसर्न थे, तो इन्होंने क्या किया, पहले सरकार को कुछ सजेशन दिए, सरकार ने इनकी बात सुनी नहीं, तो ये चले गए सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट में इन्होंने एक एप्लीकेशन डाली और इन्होंने सुप्रीम कोर्ट को कहा कि माय लॉर्ड, आप कुछ गाइडलाइंस जो मैंने आपको बताई हैं प्लीज़ वो गाइडलाइंस आप सरकार को बता दीजिए, ताकि सरकार उन गाइडलाइन को फॉलो करके एनपीए की प्रॉब्लम से छुटकारा पा सके। अब सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भैया ये मेरा डोमेन नहीं है, ये जो आप बता रहे हो ये जुडिशरी का डोमेन नहीं है, ये एग्जीक्यूटिव का डोमेन है, ये आरबीआई का डोमेन है, इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता। तो we strictly follow separation of power, ऐसा बोला सुप्रीम कोर्ट ने और इस ये कह के उनकी एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया। लेकिन साथ के साथ उनको सजेशन भी दिया कि ये जो आप हमें गाइडलाइन बता रहे हो तो ये जाके प्लीज आप मिस्टर मोदी जी को बताइए, पीएम को, वो कुछ इस पे कर सकते हैं तो कर सकते हैं, लेकिन हम इसको एंटरटेन नहीं कर सकते क्योंकि ये हमारी टेरिटरी का पार्ट नहीं है। तो जो यहाँ पे वर्ड आता है सेपरेशन ऑफ पावर, इंडिया के अंदर we do not follow separation of power as such, we basically follow separation of function. Separation of power क्या होता है, you very well know. Separation of power का मतलब होता है कि जो गवर्नमेंट के ऑर्गन्स होते हैं, जैसे लेजिस्लेचर होता है, एग्जीक्यूटिव होता है और जुडिशरी होता है, तीनों अपने अपने फंक्शन अलग अलग तरीके से करेंगे, एक दूसरे काम में टांग नहीं अड़ाएंगे। Basically that is the meaning of separation of power. India में हम लोग इसको स्ट्रिक्टली फॉलो नहीं करते हैं क्योंकि इनकी पावर्स ओवरलैप करती हैं, स्पेशली लेजिस्लेचर की और एग्जीक्यूटिव की, क्योंकि जो लेजिस्लेचर का पार्ट होते हैं वही एग्जीक्यूटिव होते हैं। तो इंडिया में we do not follow it as such in very strictly, America में we follow it very strictly. Okay, that is about the separation of power. लेकिन इसका जन्म कहां से हुआ? सेपरेशन ऑफ पावर की बहुत पहले, हजारों साल पहले बात की गई थी एरिस्टोटल ने, ठीक है, बहुत पहले। उसके बाद फ्रेंच फिलोसोफर थे जिन्होंने एटीन सेंचुरी में, मोंटेस्क्यू का नाम है, बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, ये आपको पता भी होना चाहिए आपके जीएस फोर के पर्सपेक्टिव से। उसके बाद जॉन लॉक, जॉन लॉक के कॉन्सेप्ट भी आपको जीएस पेपर फोर के हिसाब से पता होने चाहिए क्योंकि उसमें फिलोसोफर्स वगैरह के बारे में they can ask you questions. तो सेपरेशन ऑफ पावर का मतलब होता है divide the mechanism of the governance into three branches, legislature, executive and the judiciary, आपको मैंने बता दिया है। इंडिया के अंदर कौन कौन से आर्टिकल हैं जो सेपरेशन ऑफ पावर को लेकर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली आपको बताते हैं। आर्टिकल 50 डीपीएसपी का आता है, ठीक है, ये कहता है कि obligation over the state to separate the judiciary from the executive, ताकि एक दूसरे के टांग में काम, का, काम में टांग ना अड़ाएं। अगला कहता है आर्टिकल 123, आर्टिकल 123 क्या कहता है? ये कहता है कि प्रेसिडेंट क्या है वो ऑर्डिनेंस इशू कर सकते हैं जब पार्लियामेंट सेशन में नहीं होती है। You very well know that. चलिए आप कमेंट सेक्शन में मुझे क्या बताना है, क्योंकि I assume कि आप लोगों ने ऑलरेडी अपनी पॉलिटी तैयार कर रखी है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ क्या ऑर्डिनेंस के थ्रू कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट किया जा सकता है क्या पास? क्योंकि ऑर्डिनेंस कंप्लीटली एक लॉ मेकिंग प्रोसेस होती है जब पार्लियामेंट सेशन में नहीं होता है, तो क्या इस प्रोसेस के थ्रू हम लोग कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट कर सकते हैं? इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, कमेंट सेक्शन में फटाफट लिखना शुरू करो। नहीं पता है तो गूगल करो, लक्ष्मीकांत जाओ उसको पढ़ो, फिर कमेंट सेक्शन में बताओ। लेकिन I expect कि मोस्टली लोग आपसे, आप में से इस क्वेश्चन का आंसर जरूर जरूर दोगे, क्योंकि एक बार अगर हमने कमेंट कर दिया ना, फिर आपको इसको जिंदगी भर भूलोगे नहीं। आगे क्या कहता है आर्टिकल 121 एंड आर्टिकल 211, ठीक है, ये क्या कहता है कि आप जो, जो लेजिस्लेचर होते हैं वो जजेस का, चाहे वो हाई कोर्ट के जज हों चाहे सुप्रीम कोर्ट के जज हों, आप उनके कंडक्ट को क्वेश्चन नहीं कर सकते हो during the time of नॉर्मल फंक्शन, लेकिन जैसे इंपीचमेंट वगैरह होता है उस समय कर सकते हैं। चलिए एक वर्ड आ गया यहाँ पे इंपीचमेंट। अब आप यहाँ पे क्वेश्चन बताओगे मुझे, कई बार लोग इंपीचमेंट को और रिमूवल को इंटरचेंजेबली यूज कर लेते हैं, लेकिन there is a big difference between impeachment and removal, थोड़ा सा डिफरेंस होता है। आप मुझे ये बताओगे कि इंपीचमेंट वर्ड का यूज हम लोग कब करते हैं और रिमूवल वर्ड का यूज कब करते हैं हमारी पॉलिटी में, ठीक है। एग्जाम में भी आपको एग्जैक्ट लैंग्वेज लिखनी रहती है। चलो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ। आर्टिकल 361 भी यहाँ पे है, कहता है कि president and governors enjoy immunity from the court proceeding. चलिए आगे कहते हैं आईआईटीएम, ठीक है, मद्रास, आईआईटीएम मुंबई नहीं है, मद्रास है यहाँ पे। इन्होंने एक स्टडी किया है, उस स्टडी में इन्होंने ये पाया है कि कावेरी जो रिवर है वो काफ़ी कंटेमिनेटेड है, ठीक है। अब इसका रीज़न क्या है? इन्होंने इसका जो एक रीज़न बड़ा इंटरेस्टिंग दिया है वो दिया है फार्मास्यूटिकल एक्टिविटीज़, क्योंकि फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री से बहुत सारे छोटे मोटे जो कंपाउंड्स होते हैं वो रिवर के वाटर में जाके मिल जाते हैं। जैसे पर्सनल केयर प्रोडक्ट आप लोग क्रीम वगैरह लगाते हो गोरा होने की, है ना, वो कुछ प्लास्टिक वहाँ से निकल जाता है, फ्लेम रिटार्डेंट्स निकलते हैं, हैवी मेटल्स निकलते हैं, पेस्टिसाइड वगैरह भी निकलते हैं। ये सारे के सारे रिवर के पानी में जाके ऐड हो जाते हैं, जिसकी वजह से वहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। ओके, ये बात होगी। इन्होंने एक चीज़ और बोली कि मॉनसून के दौरान कंटेमिनेशन थोड़ा सा कम होता है, लेकिन मॉनसून जा, जैसे ही जाता है तो कंटेमिनेशन का जो परसेंटेज है वो इंक्रीज हो जाता है, क्योंकि ठीक है। अब देखो ये है आपकी कावेरी रिवर का कोर्स, यहाँ पे आपको नजर आ रहा होगा। तो ये है यहाँ पे कर्नाटका और इधर आता है वेस्टर्न घाट। तो ये आपके वेस्टर्न घाट में ही ओरिजिनेट होती है। ओरिजिनेट होने के बाद ये ईस्ट साइड में मूव करती है और फाइनली बे ऑफ बंगाल में जाके ड्रेन करती है आपकी कावेरी रिवर। तो कर्नाटका से निकलती है और उसके बाद ये तमिलनाडु में एंट्री करती है और उसके बाद यहाँ पे ड्रेन कर जाती है, ठीक है। ये आपको पता होना चाहिए। तो कहाँ से ओरिजिनेट करती है लिखा हुआ यहाँ पे, ये मैंने विकीपीडिया से as it is copy paste कर दिया है। ताल कावेरी नाम की जगह है, ठीक है, वेस्टर्न घाट्स में, कर्नाटका में। ओके, बे ऑफ बंगाल में जाके ड्रेन करती है और इसकी लेंथ कितनी है, एट जीरो एंड फाइव किलोमीटर, ठीक है। This is the basin size. इसकी ट्रिब्यूटरी कौन कौन सी है, लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी देखो यहाँ पे लिखी हुई है, राइट बैंक ट्रिब्यूटरी यहाँ पे लिखी हुई है। बिल्कुल एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन है और आपको यहाँ से आप इसके ऊपर भरोसा कर सकते हो, ठीक है। चलिए आगे कहता है कि speaker approaches Supreme Court against high court order on the Roy disqualification. भैया ये है मुकुल Roy. मुकुल Roy अभी बीजेपी, अभी इलेक्शन हुए थे वेस्ट बंगाल में, तो ये बीजेपी की टिकट से लड़े थे, लेकिन और ये जीत भी गए। तो इन्होंने क्या किया बाद में टीएमसी यानी कि तृणमूल कांग्रेस इन्होंने ज्वाइन कर लिया। हालांकि इनकी पुरानी पार्टी नहीं में इसी के पार्ट हुआ करते थे, खैर वो अलग मुद्दा है। तो बात यह है कि जब ये टिकट पे लड़े बीजेपी की, ज्वाइन उन्होंने कर लिया टीएमसी, तो इसका मतलब इनके ऊपर कौन क्या लगेगा, एंटी डिफेक्शन लॉ लगेगा। क्योंकि जब भी कोई मेंबर ऑफ पार्लियामेंट या कोई एमएलए जो होते हैं वो एक पार्टी की टिकट पे लड़ते हैं, जीतते हैं और फिर दूसरी पार्टी ज्वाइन कर लेते हैं, तो उसको कहा जाता है डिफेक्शन। तो इनके अगेंस्ट में लगेगा एंटी डिफेक्शन लॉ।
Okay, getting this point. चलिए न्यूज का कहती है, अब, अब बीजेपी वाले चले गए हाई कोर्ट में इनके disqualification को लेके। हाई कोर्ट ने जो स्पीकर हैं वहां के, जो लेजिस्लेटिव असेंबली के स्पीकर हैं, उनको अक्टूबर 7 का टाइम दिया, मतलब कल तक का उनको समय दिया था कि कल तक इनके ऊपर फैसला कीजिए, आप इनको डिस्क्वालीफाई करोगे कि नहीं करोगे। अब स्पीकर चले गए सुप्रीम कोर्ट में कि भैया आप हाई कोर्ट के फैसले को बदलिए, आप मेरे ऊपर फो-, मुझे फोर्स नहीं कर सकते टाइम के लिए। वो पूरे का पूरा मामला है। तो क्या कहता है मामला? बात यह है कि 2011 से लेकर 2021 के बीच में कई सारे, कई सारे लीडर्स ने वेस्ट बंगाल में टीएमसी को ज्वाइन किया, लेकिन किसी को भी डिस्क्वालीफाई नहीं किया गया फॉर द डिफेक्शन। अब आप समझो कि सर जब कानून है, जब रूल है, तो ऐसा होता क्यों नहीं, ये स्पीकर करते क्यों नहीं है? अब यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम्स हैं। प्रॉब्लम ये है कि जब भी किसी के ऊपर एंटी डिफेक्शन लॉ लगता है तो स्पीकर का फैसला आखिरी फैसला होता है, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ये मेंशन ही नहीं है कि कितने टाइम फ्रेम में उसको अपना फैसला सुनाना है। तो कई बार वो पूरे 5 साल निकल जाते हैं, वो भाई साहब फैसला ही नहीं सुनाते हैं, और कई बार ऐसा होता है वो 2 दिन में भी सुना देते हैं, क्योंकि जो स्पीकर होता है ना वो भी किसी पॉलिटिकल पार्टी से बिलोंग करता है। स्पीकर से एक्सपेक्ट किया जाता है कि वो न्यूट्रल हो, लेकिन स्पीकर कभी भी न्यूट्रल नहीं होता है। इसी वजह से वो अपनी पार्टी के वेल, वो, के फेवर में फैसला सुनाता है जैसा ही उसको लगता है। तो ये पूरे के पूरी चीज़ें यहाँ थी। तो एंटी डिफेक्शन लॉ के बारे में आपको बता दूं कि हमारे 10th शेड्यूल में बिलोंग करता है। 1985 में इसको ऐड किया गया था, 85 में, बाद में इसको 2002 में थोड़ा सा चेंज किया गया था, रीइंफोर्स इसको किया गया था। अब एंटी डिफेक्शन लॉ किस किस के ऊपर लग सकता है? ऐसे लीडर के ऊपर लग सकता है जिसने वॉलंटरली अपनी पार्टी की मेंबरशिप को छोड़ दिया हो, जो वॉलंटरली किसी दूसरी पार्टी को ज्वाइन कर लेता, जैसे मुकुल Roy ने किया, ठीक है। कन्हैया कुमार ने भी किया था, कांग्रेस को ज्वाइन कर लिया, लेकिन कन्हैया, कन्हैया कुमार के ऊपर एंटी डिफेक्शन नहीं लग सकता क्योंकि वो तो मेंबर थे ही नहीं, है ना। उनके ऊपर लगता है जो मेंबर होते हैं चेंज कर लेते हैं, या फिर आप अपनी पार्टी के, के लाइन को चेंज कर देते हो। जैसे अपनी पार्टी ने बोला कि इस बिल के अगेंस्ट में करना है वोट, लेकिन आपने फेवर में कर दिया, तो जब अपनी पार्टी की बात नहीं मानते हो, डिसोबे करते हो, तब भी आपके ऊपर एंटी डिफेक्शन लॉ लग जाता है। ये स्टेट असेंबली में भी लगता है और पार्लियामेंट के अंदर, दोनों के अंदर लगता है, ठीक है। और इसको जो डिस्क्वालीफाई करने का जो फाइनल क्वेश्चन है तो वो डिसाइड कौन करता है? Presiding officer of the house, ठीक है। तो ये कोहोता होलन, एक होलान के टाइप, टाइप का केस था 1993 में, आ, जिसमें जो है कुछ कुछ बातें की गई थी कि, आ, एंटी डिफेक्शन लॉ के रिगार्डिंग कि कितने समय में करना चाहिए, हाउस ने करना चाहिए, स्पीकर को करना चाहिए, वो सारी की सारी बातें इसके बारे थी। कोई ज़्यादा जानना नहीं है, वो खाम खा मैंने वैसे मेंशन कर दिया है। लेकिन ये जो आर्ट आखिरी वाला ने सबसे ज़्यादा कंट्रोवर्शियल है। क्या कहता है कि स्पीकर के कोई, कोई के पास कोई भी टाइम लिमिट नहीं है कि उसको कितने समय में disqualification वाला फैसला सुनाना है। अब कोर्ट का इसमें क्या कहना, ये भी बड़ी एक इंटरेस्टिंग चीज है। देखिए, कोर्ट तभी कुछ कह सकता है जब स्पीकर ने अपना फैसला सुना दिया हो, क्योंकि लॉ के अंदर साफ-साफ लिखा हुआ है कि जो प्रेजाइडिंग ऑफिसर होते हैं उसकी पावर फाइनल होती है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने टाइम टू टाइम ये कहा है कि ये जुडिशियल रिव्यू हम लोग कर सकते हैं, लेकिन भैया जुडिशियल रिव्यू तो तब करेंगे ना जब फैसला आएगा। फैसला आने से पहले तो जुडिशियल रिव्यू नहीं हो सकता। ये भी यहाँ पे एक प्रॉब्लम है। तो ये मामला भी सुप्रीम कोर्ट में गया है, तो बड़ा इंटरेस्टिंग रहेगा देखना सुप्रीम कोर्ट इसमें क्या कहता है। खैर आगे बात आती है वर्ल्ड बैंक की। वर्ल्ड बैंक ने 2022 के लिए इंडिया की जो फोरकास्ट रखी है वो 8.3% रखी है। ओके, क्यों रखी है? देखिए थोड़ा सा पॉजिटिव है। क्यों पॉजिटिव है? क्योंकि सरकार ने पब्लिक इन्वेस्टमेंट के ऊपर जोर दिया है। पब्लिक इन्वेस्टमेंट का मतलब ये होता है कि जब सरकार नए नए प्रोजेक्ट चलाना शुरू करती है, रोड्स बनाती है, ब्रिजेस बनाती है, पोर्ट्स बनाती है, उसे पब्लिक इन्वेस्टमेंट बोलते हैं। प्राइवेट इन्वेस्टमेंट इज सेपरेट। तो जब भी जब पब्लिक इन्वेस्टमेंट होता है तब तक जीडीपी की ग्रोथ होती है, क्योंकि जीडीपी का मतलब क्या होता है? जीडीपी का मतलब होता है public investment, private consumption and all that, है ना। ये जीडीपी का पार्ट ही तो होते हैं। खैर दूसरी बात इन्होंने बोली कि प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव, सरकार ने अभी टेक्सटाइल में, प्लास्टिक में, है ना, कुछ और, और ऑटोमोबाइल मैन्युफैक्चरिंग में प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव स्कीम चलाई है मैन्युफैक्चरर्स को लेके। मतलब जितना ज्यादा वो मैन्युफैक्चरिंग करेंगे सरकार उतना ही उनको फायदा देने वाली है, जिसकी वजह से इंडिया में मैन्युफैक्चरिंग थोड़ा सा इंप्रूव हुआ है। ठीक है, और ये वर्ल्ड बैंक ने कौन सी रिपोर्ट निकाली है? इसने निकाली है shifting gears digitisation and the service led development. ये है इस रिपोर्ट का नाम जिसमें वर्ल्ड बैंक ने ये प्रोजेक्शन किया है। ठीक है, और इन्होंने ये भी कहा कि देखो 2022 में तो 8.3% रहेगा, लेकिन उसके बाद इंडिया की जो जीडीपी ग्रोथ है वो कितनी हो जाएगी? 7% हो जाएगी। तो वो 7.7 के परसेंट के आसपास ही घूमेगी। क्यों घूमेगी? क्योंकि तब तक बेस इफेक्ट खत्म हो जाएगा। अभी जो इंडिया की हाई जीडीपी ग्रोथ आपको नजर आ रही है 8%, 9%, 10%, वो बेस इफेक्ट की वजह से है rather than the real growth. ठीक है, अब देखो, अब इसमें दो चीजें यहाँ पे अकोमोडेट कर सकती हैं, एक होता है फिस्कल मेजर्स और एक होता है मॉनेटरी मेजर्स। फिस्कल मेजर्स का मतलब होता है जो सरकार टैक्सेशन पॉलिसी लेती है, इसको कहते हैं फिक्स, फिस्कल। मॉनेटरी का मतलब होता है जो आरबीआई पॉलिसी लेती है, मॉनेटरी पॉलिसी, जैसे reverse repo rate, repo rate, CRR, SLR, bank rate and all that, वो सारी मॉनेटरी पॉलिसी होती हैं जो आरबीआई लेता है। मॉनेटरी पॉलिसी का यूज करके आरबीआई हमारी कंट्री में मनी की सप्लाई को कम या ज्यादा कर सकता है। ओके, फिस्कल पॉलिसी का मतलब था टैक्सेशन एंड ऑल दैट। खैर चलो, यहाँ पे आपके लिए कुछ रिपोर्ट मैंने यहाँ पे मेंशन कर रखी है, आप देख सकते हो कि वर्ल्ड बैंक जो है और आईएमएफ और वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम कौन-कौन सी रिपोर्ट को इशू करता है। ठीक है, तो एक आपके लिए एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आप इसको जाके देख सकते हैं। खैर ये है आज का पहला मेंस का क्वेश्चन। क्या कहता है? What do you understand by the Panchayati Raj institution, discuss the role of PRIs यानी कि Panchayati Raj institution in times of disaster with examples. ये आपने फोकस करना है। Also suggest some measures to make it more effective. 150 words में है और इसको आप इजीली यहां से हैंडल कर सकते हो। ठीक है, क्या कहता है देखिए, ग्रास रूट डेमोक्रेसी के बारे में ये आर्टिकल है और ग्रास रूट डेमोक्रेसी यानी कि डिसेंट्रलाइजेशन, डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ डेमोक्रेसी, ठीक है, ये इसका मतलब है। पंचायती राज को सबसे पहले राजस्थान के नागपुर डिस्ट्रिक्ट से इसको इंप्लीमेंट किया गया था। 1959 की मैं बात कर रहा हूं, उस समय पहली बार किया गया था, क्योंकि लोकल सेल्फ जो गवर्नेंस होती है ये हमारी डेमोक्रेसी का बैकबोन होता है। भैया डेमोक्रेसी का मतलब ही होता है फॉर पीपल बाय पीपल। तो जब तक बाय पीपल मतलब लोगों के द्वारा डेमोक्रेसी में पार्टिसिपेशन नहीं किया जाएगा तब तक there is no true democracy. उसी के लिए पंचायती राज इंस्टीट्यूशन को बाद में हम लोगों ने कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर भी प्रॉपरली इसको ऐड किया और इसको मेन फ्रेम बनाया। खैर, पीपल्स प्लान कैंपेन और वाइब्रेंट ग्राम सभा डैशबोर्ड, ये सरकार ने अभी रिसेंटली प्रोग्राम चलाए हैं, पिछले महीने ही चलाए हुए हैं। अगर आपको डिटेलिंग जाननी है तो डिटेलिंग भी मैंने यहाँ पे दी हुई है दोनों प्रोग्राम के बारे में। ठीक है, मैं आपको नहीं करवाऊंगा ये, आप खुद यहाँ से डिटेल पढ़ सकते हो। मैंने भी ये पीआईबी की वेबसाइट से ही इसको कॉपी किया है। खैर, तो ये दोनों कैंपेन सरकार ने इसलिए चलाए हैं ताकि जो ग्रास रूट लेवल पे डेमोक्रेसी है वो और ज़्यादा स्ट्रोंग हो सके। अब वहां पे क्या बात आती है, जनरली डिजास्टर के समय में क्या होता है, हम लोग टॉप डाउन अप्रोच लेते हैं। टॉप डाउन अप्रोच का मतलब क्या होता है, सरकार इनिशिएटिव लेती है हाईएस्ट लेवल पे, उसके बाद स्टेट गवर्नमेंट या डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन या गांव में वो उसको पहुंचाते हैं। इसे कहते हैं टॉप डाउन अप्रोच। एक होती है बॉटम्स अप अप्रोच, जो नीचे से शुरू होकर धीरे धीरे ऊपर जाती है। तो ऐसा यूजुअली देखा गया है कि कोई भी डिजास्टर हो हमेशा top down approach India follow करता है, लेकिन वो फेल हो गया। टॉप डाउन अप्रोच ने काम नहीं किया, जैसा कि हम लोगों ने कोविड नाइन्टीन में देखा है। टॉप डाउन अप्रोच ने काम नहीं किया। तो कोविड के समय में क्या हुआ, जो जो हमारी पंचायती राज इंस्टीट्यूशन है इन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। कैसे किया, देखो, एक तो इन्होंने रिस्क को कम कर दिया और बहुत जल्दी इन्होंने रिस्पॉन्ड किया ताकि लोगों की जल्दी से जल्दी हेल्प हो सके। अगर आप गांव में देखें, मेरे गांव का मुझे पता है, मेरे गांव में बहुत अच्छे से काम हुआ था कोविड के समय में। जो सरपंच थे या कुछ लोगों को नॉमिनेट किया गया था, उनको स्पेशल ड्यूटी दी गई थी कि बाहर से आने वाले जो लोग हैं उनके ऊपर स्पेशल नज़र रखी जाए और उनकी हेल्थ की, उनके लिए चेकअप वगैरह करवाया जाए, है ना। वो सारी की सारी चीज़ें पंचायती लेवल पे उनको किया गया था। तो इसीलिए देखिए गाँव में वायरस जाने के बावजूद भी सिचुएशन गाँव में इतनी ज़्यादा खराब नहीं हुई, क्योंकि पंचायती राज इंस्टीट्यूशन ने बहुत बहुत अच्छा काम किया। रेगुलेटरी फ्रेमवर्क भी इन्होंने किया और वेलफेयर फंक्शन भी इन्होंने किए कोविड के समय में। तो इन्होंने कोविड के एग्जाम्पल देके पूरे पूरे इस आर्टिकल को समझाने की यहाँ पे कोशिश की है। जो पंचायत ने उन्होंने कंटेनमेंट जोन बना दिए थे, कंटेनमेंट जोन, जहां पे जो लोग इन्फेक्टेड थे उनको वहां पे रखा जा रहा था। ट्रांसपोर्ट की सुविधाएं उनके लिए की गई, मान लो किसी को शहर से गांव में आना है तो ट्रांसपोर्ट की सुविधाएं उनके लिए की गई। उसके अलावा जो क्वारंटाइन पीपल हैं उनके ऊपर लगातार नजर रखी गई। जैसे मुझे अपने गांव का पता है, मेरे गांव का जो स्कूल है उस गांव में मेरे स्कूल में क्वारंटाइन सेंटर बनाया गया था। तो जो लोग दिल्ली से, मुंबई से, बाहर से आ रहे थे उनको स्पेशली क्वारंटाइन सेंटर में रखा जा रहा था। तो चौदह दिन उनका फूड वगैरह वहीं पर अवेलेबल कराया जाता था, कपड़े वगैरह धोना वो सारा काम वहीं पर किया जाता था। उनको गाँव में बाद में आने दिया जाता था after the fourteen days of quarantine. तो इतनी ज्यादा जो ग्रास रूट लेवल पे इंप्लीमेंटेशन किया गया वो यार पंचायत की वजह से ही तो हुआ। जो माइग्रेंट्स गए थे दिल्ली से या मुंबई से, उनको उनकी गांव में जब वो गए, पंचायत में गए, तो उनका अरेंजमेंट किया गया। उसके अलावा जिन लोगों की जॉब चली गई थी, जो माइग्रेंट थे वो गांव में गए, तो उनको गांव में भी तो जॉब देना है ना यार, फाइनेंशियली उनको सपोर्ट तो करना है। तो मनरेगा को और ज़्यादा अच्छे से इंप्लीमेंट किया गया, जिसकी वजह से उनको गांव में जाके भी उनको जॉब मिल गया, कुछ ना कुछ तो मिला कम से कम, है ना। तो ये पूरी की पूरी इन्होंने बताया है। उसके अलावा पंचायत ने और क्या किया, जो आशा वर्कर्स थे उनके साथ मिलकर बहुत अच्छा काम किया। आंगनवाड़ी वर्कर वर्कर्स की बहुत ज़्यादा हेल्प की। अब जब आंगनबाड़ी वर्कर और आशा वर्कर, ये, ये क्योंकि ये लोकल वर्कर्स होते हैं, गांव वाले इनके ऊपर बिलीव करते हैं, है ना। लोकल में जो बड़े बड़े ऑफिशियल्स होते हैं उनके ऊपर लोग ज़्यादा ट्रस्ट नहीं करते हैं। तो जब आशा वर्कर और आंगनवाड़ी वर्कर ने लोगों के बीच में रह के काम किया कम्युनिटी लेवल पे, तो जो ट्रस्ट था between higher of government officials and people, वो ट्रस्ट को हम लोग ब्रिज कर पाए, ट्रस्ट को कम कर दिया और मतलब ज्यादा बढ़ा दिया गया, सॉरी बढ़ा, तो वो जो गैप था ना उसको कम कर दिया गया। और सर्विलियंस सिस्टम भी बहुत अच्छे तरीके से किया गया। क्वारंटाइन सेंटर में लगातार नजर रखी गई, सिटीजन्स को बार बार मोटिवेट किया गया वैक्सीन वगैरह लगवाने के लिए। तो जो पंचायती राज इंस्टीट्यूशन है बहुत बड़ा रोल इन्होंने प्ले किया है कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए। Are you getting this point? चलिए, हमारे यहाँ पर जनरली क्या होता है, हम लोग डिजास्टर के समय में, डिजास्टर होने के बाद उसके ऊपर एक्शन लेते हैं, मतलब, लेकिन होना क्या चाहिए, मिटिगेशन के ऊपर ज्यादा फोकस होना चाहिए रादर देन द रिस्पॉन्स. भैया डिजास्टर होने से पहले ही आप लोगों को एजुकेट करो, उनको ट्रेन करो, ताकि डिजास्टर आए तो इतनी खराब हालत ना हो। ये इसके बारे में बात है। अब क्या कर सकते हैं और हम लोग इसको मजबूत करने के लिए, पहली बात, जो पंचायती राज एक्ट है इसके अंदर ही लीगल तौर पे डिजास्टर मैनेजमेंट के चैप्टर्स को ऐड करना चाहिए, अभी तक वो ऐड नहीं है, पहली बात ये। दूसरी बात, आप वहां पे जो लोकेशन स्पेसिफिक लोगों को ट्रेनिंग दीजिए कम्युनिटी लेवल पे। अब यहाँ पे सिर्फ कोविड की बात नहीं हो रही है, यहाँ पे सारे डिजास्टर की बात हो रही है। जैसे आप अगर हिमाचल के और उत्तराखंड की बात करो, वहां पे बहुत सारे अर्थक्वेक्स आते हैं, तो वहां के लोगों को आप अर्थक्वेक स्पेसिफिक ट्रेनिंग दीजिए। आसाम की अगर बात करो, बिहार की बात करें, वहां पे फ्लड आता है, तो वहां पे लोगों को फ्लड रिलेटेड आप ट्रेनिंग दीजिए। लोकेशन स्पेसिफिक ट्रेनिंग देना कम्युनिटी लेवल पे बहुत ज्यादा जरूरी है। उसके अलावा कुछ जो इंडिविजुअल मेंबर्स को आप असाइन कर सकते हो कोई स्पेशल जॉब, उनको कोई स्पेशल स्किल वगैरह प्रोवाइड करवा सकते हो। जैसे मान लो आ, किसी गांव में बहुत ज़्यादा फ्लड आती है और वहाँ पे बिजली की सुविधा नहीं है, नेटवर्क डाउन हो जाता है, तो कुछ लोगों को आप ट्रेनिंग दे सकते हो कि वो रेडियो को कैसे हैंडल करना है, ताकि वो रेडियो कम्युनिकेशन कर सकें। इस तरह की चीजें आप वहां पे कर सकते हो। उसके अलावा जो प्लानिंग की जाती है डिजास्टर को दूर करने की, वो भी आप लोकल लेवल पे कर सकते हो। अभी क्या होता है, प्लानिंग हायर लेवल पे की जाती है और हायर लेवल पे कई बार ऐसा होता है कि लोकल नीड्स को इग्नोर कर दिया जाता है क्योंकि उनको लोकल कंडीशन पता नहीं होती है। लेकिन अगर प्लान भी लोकल लेवल पे बनेगा तो इसका मतलब वो अच्छे तरीके से उसको इंप्लीमेंट भी कर पाएंगे, क्योंकि लोकल लेवल पे जो गांव और जो सिटीज होते हैं वहां पे ट्रेडिशनल विजडम होता है उनके पास। ट्रेडिशनली क्योंकि उस प्रॉब्लम को लोग फेस कर रहे हैं इसलिए वो अच्छे से सोल्यूशन भी बता सकते हैं। तो ये सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे की गई हैं। उसके अलावा कम्युनिटी बेस्ड एक डिजास्टर फंड भी आप बनाइए, जो हमारी पंचायती राज इंस्टीट्यूशन है इनको और ज़्यादा फाइनेंशियल हेल्प दीजिए ताकि डिजास्टर के समय में ये और ज़्यादा मजबूत हो सकें। एक बढ़िया सा आर्टिकल था, आपको क्वेश्चन दिया है वहां पे, आप उसको लिखिए, अपनी नोटबुक में भी लिखो और आप हमें कमेंट सेक्शन में भी अपने पॉइंट लिख के बता सकते हो। ठीक है, चलिए आगे कहता है what is the need of the bank, bad bank. ठीक है, discuss the risk surrounding it, आपको रिस्क बताने हैं। उसके अलावा suggest some measures to resolve the problem of the rising NPA. NPA और बैड बैंक दोनों टॉपिक को यहाँ पे कंबाइन किया हुआ है। ठीक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके मेंस के पर्सपेक्टिव से। क्या कहता है देखिए, क्योंकि थोड़ा सा बड़ा टॉपिक है इसलिए मैंने 250 वर्ड्स में यहाँ पे इंक्लूड कर दिया है। अब देखिए, सरकार ने फाइनली बैड बैंक को बनाने का फैसला कर लिया है। अब इसमें क्या करेगी सरकार, एक नेशनल रिकंस्ट्रक्शन कंपनी बनाएगी जिसे कहा जाता है NARCL। उसके अलावा एक और कंपनी इन्होंने बनाई है जिसे कहा गया है IDRCL। IDRCL का मतलब होता है कि कि इंडियन, इंडियन डेट रिकवरी, मतलब एक ट्रिब्यूनल टाइप कंपनी लिमिटेड है। ठीक है, दो कंपनियां बनाई गई हैं, IDRCL और एक NARCL। अब यहाँ पे क्या होगा, जो NARCL है ना, ये बैंकों से उनका बैड, उनके जो NPA है उसको परचेज करेगी, लेकिन जो IDRC है ये उसको रिकवर करेगी। ध्यान रखना है, एक एजेंसी परचेज कर रही है, दूसरी एजेंसी रिकवर कर रही है। Are you getting this point? अब यहाँ पे क्या होगा, हमारे बैंकों में अभी लगभग 2 लाख करोड़ के भैया, मतलब आप सोच जीरो भी सोच नहीं सकते कितनी जीरो आएंगी। 2 लाख करोड़ के लगभग हमारे बैंकों के पास इस समय NPA है जो NARCL purchase करने वाला है। परचेज करके उसको I I I I D R C L को देगा फॉर रिकवरी, और फिर उसके बाद वो गवर्नमेंट उसकी हेल्प करेगी। देखिए, गवर्नमेंट ने भी कहा है कि गवर्नमेंट लगभग 30,000 करोड़ के, मतलब 30,600 करोड़ रुपए हेल्प करेगा इसमें। देखिए, जितना IDRCL recover कर सकता है उतना तो ठीक है, लेकिन जो रिकवर नहीं कर पाएगा सरकार इतनी मदद उनकी एक्स्ट्रा कर देगी। तो इससे होगा क्या, इससे ये होगा कि जो बैंकों का जो बैलेंस शीट है वो इंप्रूव हो जाएगी और बैंकिंग जो ऑलरेडी जो सुविधाएं हैं वो प्रॉपर तरीके से हो पाएंगी। अब देखो, ये पूरे का पूरा आर्टिकल जो है ना वो क्वेश्चन आंसर की फॉर्मेट में है।
यहाँ पे हमारे सामने दो एक्सपर्ट हैं, एक का नाम है अजीत रनाडे जो है चीफ इकोनॉमिस्ट हैं आदित्य बिरला ग्रुप में, और एक हमारे पास सीपी चंद्रशेखर, ये प्रोफ-, ये भी प्रोफेसर हैं जेएनयू के अंदर इकोनॉमी के। तो इन्होंने क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में इस पूरे आर्टिकल को दिया हुआ है। तो मैंने आज कुछ नया एक्सपेरिमेंट किया, मैंने सोचा चलिए हम भी लोग क्वेश्चन आंसर के फॉर्मेट में कर लेते हैं। तो आज जो है हम लोगों ने क्वेश्चन आंसर की फॉर्मेट में ही इस आर्टिकल को कवर किया है। देखिए क्या कहता है, पहला क्वेश्चन कहता है what is the need to bail out the banks, why not let banks recognise their losses and let insolvent. देखिए इन्होंने कहा कि यार देखो ये बैंकों की प्रॉब्लम है ना, एनपीए की प्रॉब्लम इतनी ज्यादा क्यों हुई? क्योंकि बैंक्स अपने आप को मैनेज नहीं कर पाए। अब जब बैंक्स अपने आप को मैनेज नहीं कर पा रहे हैं तो सरकार जिम्मेदारी क्यों ले रही है? भैया उनको इंसॉल्वेंट होने दो, बैंकरप्ट होने दो। ये हमारी जिम्मेदारी थोड़ी है कि आपने, आपने कुछ, आपने जो काम किया वो इफेक्टिवली नहीं किया और बाद में आप कह रहे हो सरकार को प्लीज हमारी हेल्प कर दो। तो इन्होंने कहा देखो भैया ऐसा नहीं होता है, बैंक जो है वो इकोनॉमी की बैकबोन होते हैं। हालांकि बैंकों के पास बहुत सारा एनपीए है और वो अपने आप को प्रॉपर तरीके से मैनेज नहीं कर पाए, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि सरकार उनकी मदद नहीं करेगी। ठीक है, देखिए इन्होंने क्या कहा, इन्होंने कहा कि दिस इज वन टाइम, ऐसा नहीं है कि हम लोग ये बैड बैंक को हमेशा के लिए रखेंगे। बैड बैंक अभी कुछ समय के लिए बनाया जा रहा है जब तक एनपीए की प्रॉब्लम सही नहीं होती है, और वो भी टाइम बाउंड मैनर में। ऐसा नहीं है कि बैड बैंक अगले 10 साल 20 साल तक बना के रखेंगे, नो। तो पहली बात तो ये सिर्फ छोटे समय के लिए है। दूसरी बात, ये जो बैड बैंक है वो क्या करने वाला है, वो जो बैलेंस शीट है बैंकों की उसको इंप्रूव करेगा ताकि बैंक जो है वो अपनी लेंडिंग को ग्रो कर सकें। देखिए जब तक इकोनॉमी में लेंडिंग नहीं होगी तब तक इकोनॉमी में इन्वेस्टमेंट नहीं होगा और ग्रोथ नहीं होगी, तो इसलिए लेंडिंग के फंक्शन को इंप्रूव करना भी जरूरी है। दूसरी बात यह है, अगर सरकार बैंकों को उनके हालत पे छोड़ देगी तो भैया डिपॉजिटर्स का क्या होगा? ये बेचारे हमारे डिपॉजिटर्स हैं तो लुट जाएंगे, क्योंकि हम लोग बैंकों में ये सोच के डिपॉजिट करते हैं कि आपकी जो इन्वेस्टमेंट, आपका जो पैसा है वो सुरक्षित है। आरबीआई भी शपथ लेती है, आरबीआई का भी ये फंक्शन है कि वो डिपॉजिटर्स को नुकसान नहीं होने देगी और वो बैंकों को प्रॉपर तरीके से मैनेज करेगी। आरबीआई इज द रेगुलेटर ना, तो अगर बैंक डिपो इंसॉल्वेंट हो जाते हैं तो आरबीआई और गवर्नमेंट की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो हमारे बेचारे भोले भाले इन्वेस्टर्स की हेल्प करे। कंटेजियन इफेक्ट भी हो सकता है, अगर एक बैंक बैंकरप्ट हो गया तो जो हो सकता है 2 4 10 बैंक भी बैंकरप्ट हो जाएं और हमारी पूरी इकोनॉमी पूरी तरह से खत्म यहाँ पे हो सकती है। और अगर बैंक अपने लोन को राइट ऑफ करते हैं, मतलब उसको अपने बैलेंस शीट से हटाते हैं, तो गवर्नमेंट के ऊपर बर्डन आ जाता है। तो बर्डन तो आने ही वाला है, चाहे वो बैंकों के ऊपर आए चाहे सरकार के ऊपर आए, क्योंकि आप दोनों को आइसोलेट नहीं कर सकते हो। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, कहता है कि is it there the risk of moral hazard linked with bail out which makes banks more complacent. देखिए मोरल हैजार्ड का मतलब क्या होता है? मोरल हैजार्ड का मतलब होता है जब मोरली काम करने के लिए एक्साइटेड नहीं होते हो, जब आप पड़े रहते हो, सोते रहते हो, आपके अंदर मोटिवेशन नहीं होता है। अब देखो क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन कहता है कि जब बैंकों को इस बात का पता है कि सरकार उनको बेल आउट कर देगी तो भैया वो काम क्यों करेंगे? देखो दिख रहा होगा ना आपको, लोगों की लाइन लगी हुई है, उसके बावजूद भी ये बहन आराम से पत्ते खेल रही है। ऐसे बहुत सारे आपको मिलते होंगे न्यूज़ ना, सरकारी बैंकों में कोई लोग काम नहीं करते। अब जब बैंकों को ये पता है कि उनको चाहे नुकसान हो, डजेंट मैटर, सरकार उनकी हेल्प करेगी, तो क्या वो मोरल हैजार्ड नहीं होगा? ऐसा ये लोग कह रहे हैं। देखिए अब आंसर इन्होंने क्या दिया है, इन्होंने आंसर ये दिया है कि देखिए हमारे पास दो चीजें हैं, एक है हमारे पास रिस्क और दूसरा है हमारे पास मोरल हैजार्ड। अगर सरकार ये सोचेगी कि बैंक जो है वो डीमोटिवेट होंगे, इनकी हेल्प मत करो, तो बैंक ठप हो जाएंगे, बंद हो जाएंगे, रिस्क बहुत ज्यादा है। तो अगर आप रिस्क को कंपेयर करते हो मोरल हैजार्ड से, तो सरकार जो है रिस्क को कम करने की यहाँ पे कोशिश कर रही है। मोरल हैजार्ड तो होगा विदाउट एनी डाउट, फ्यूचर में जब बैंक अच्छे से फंक्शन नहीं करेंगे, बैंकों को पता है कि सरकार तुम्हारी हेल्प कर देगी, तो इसलिए वो अच्छे से काम नहीं करेंगे, लेकिन रिस्क भी तो बहुत ज्यादा है ना। और हमारी कंट्री में ज्यादातर बैंक जो है वो पब्लिक सेक्टर बैंक है, और पब्लिक सेक्टर बैंक अगर फेल हो जाता है तो कहीं ना कहीं मतलब सरकार फेल हो रही है, तो सरकार वो भी नहीं दिखाना चाहती है, राइट। चलिए, क्योंकि प्राइवेट बैंकों के पास एनपीए ऑलरेडी काफी कम है as compare to public sector banks. अगला क्वेश्चन कहता है, कहता है कि what do you, why do you think the government has opted for the bad bank over directly infusing capital into banks. ऐसा भी तो कर सकती थी कि सरकार डायरेक्टली बैंकों को पैसा दे दे rather than the bad bank, कर सकती थी ना। अब उसके लिए इन्होंने क्या रीजन दिया है, इन्होंने कहा है कि देखिए मैन पावर की हमारे पास कमी है, मैन पावर की हमारे पास कमी है, बैंकों का यह काम नहीं होता कि वो रिकवरी करें, बैंकों के पास मैन पावर है। अगर हम लोग बैड बैंक बनाएंगे ना, क्योंकि बैड बैंक के पास ना स्पेशलिटी होती है लोन्स को रिकवर करने की, इसलिए वो अच्छे से यहाँ पे काम कर सकते हैं ताकि बैंक अपने मेजर काम के ऊपर फोकस कर सकें। अब रिकवरी का काम करेगा बैड बैंक और लोन देने का बैंक करेगा काम बैंक, इससे एफिशिएंसी बढ़ती है। वैसे भी इंडिया में पहले जैसे लोक अदालत थी, डेट रिकवरी ट्रिब्यूनल थे, सरफेसी एक्ट था, आईबीसी था, है ना, इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड, इतनी सारी चीजें होते हुए भी हमारी कंट्री में एनपीए की प्रॉब्लम सही नहीं हुई। तो इसलिए सरकार ने कुछ नया स्टेप लिया जिसे कहा जाता है बैड बैंक। तो हो सकता है बैड बैंक की वजह से प्रॉब्लम यहाँ पे दूर हो जाए। आगे क्या कहता है, अगला क्वेश्चन कहता है what is the need for the bad bank when India already has the member of the private, number of the private asset reconstruction companies. जब इंडिया में ऑलरेडी बहुत सारी प्राइवेट एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी है, क्योंकि जो बैड बैंक है ना, बैड बैंक भी तो एआरसी है, बैड बैंक भी एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी है। तो क्वेश्चन ये कहता है कि जब ऑलरेडी इंडिया में बहुत सारी एग्जिस्ट करती हैं तो एक और की क्या जरूरत है। अब ये कह रहे हैं कि देखो बैंक का काम वसूली करना नहीं होता है, लाइक वसूली भाई, बैंक का काम होता है लेंड करना, पैसा लोन पे देना। अगर सरकार बैड बैंक बना देगी तो बैड बैंक जो है वो बैंकों के बिहाफ पे रिकवरी करेगी और बैंक अपना प्रॉपर तरीके से काम यहाँ पे कर सकते हैं। इन्होंने ये कहा कि जो प्राइवेट एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी है अभी इंडिया में, उन वो बैंकों के साथ बेनिफिट को शेयर नहीं करती हैं, लेकिन बैड बैंक बैंकों के साथ अपना बेनिफिट शेयर करेगा, प्रॉफिट शेयरिंग बेसिस पे होता है। इसीलिए बैड बैंकों के पास इंसेंटिव होता है अच्छे से काम करने के लिए, ठीक है। और क्योंकि इनके पास स्पेशल टाइप के लोग होते हैं जो रिकवरी में माहिर होते हैं, एक्सपर्टीज होते हैं, इसलिए इसकी एफिशिएंसी और इसकी सक्सेस की रेट काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे है। उसके बारे में इसमें बताया गया है। आगे कहता है, आगे कहता है कि do you think that the bad bank which is essentially owned by the troubled bank themselves will have a different incentive दे। ये जो बैड बैंक है ना, इसको कौन ओन करता है? बैड बैंक को जो है बैंक्स ही ओनर हैं इसके। तो इनका कहना है कि भैया अब ये बताइए, जब बैड बैंक को ये खुद बैंक्स ही ओन करते हैं तो हम लोग कैसे कह सकते हैं कि बैड बैंक जो अच्छे से काम करेगा? अभी इन्होंने ये इसका आंसर दिया है कि देखिए, जो बैड बैंक के अंदर जो स्टाफ होता है वो स्टाफ अपने नॉर्मल बैंक से काफी डिफरेंट होता है। नॉर्मल बैंकों के पास जो स्टाफ होता है वो एक्सपर्टीज नहीं होता है रिकवरी करने के लिए, लेकिन बैड बैंक वाले एक्सपर्ट होते हैं। इनकी सैलरी भी अलग होती है, क्योंकि जो एनएआरसीएल है, जो आईडीआरसीएल है, वो जो रिकवरी करेंगे उसके लिए फीस चार्ज करते हैं, फीस चार्ज करते हैं, जिसके लिए इनको इंसेंटिव मिलता है। तो जितना ज़्यादा वो लोग रिकवरी करेंगे उतना ही ज़्यादा उनको फीस मिलेगा, जितना ज़्यादा उनको फीस मिलेगा उतनी ज़्यादा उनको प्रॉफिट होगा, इसीलिए उनके पास एक इंसेंटिव होता है। अगला, अगला क्वेश्चन क्या कहता है? अगला क्वेश्चन कहता है कि do you think that bad bank which is essentially owned by the, अच्छा ये तो ऊपर वाला क्वेश्चन ही हो गया, ठीक है, इसको तो हम लोग यहाँ पे छोड़ सकते हैं। अगला कहता है कि does the bad bank proposal actually address the root cause of the banking crisis, is that just temporary bad aid? तो क्या बैड बैंक एक परमानेंट सॉल्यूशन है या सिर्फ और सिर्फ एक टेम्परेरी सॉल्यूशन है? देखिए इसका आंसर इन्होंने क्या दिया है, इन्होंने कहा है कि देखिए एनपीए की प्रॉब्लम अभी इंडिया में बहुत ज्यादा है और ऐसा भी नहीं है कि एनपीए की प्रॉब्लम फ्यूचर में नहीं होगी, ये तो फ्यूचर में भी होगी, क्योंकि जब आपका अच्छा समय आता है, अच्छा समय आता है तो एनपीए कम हो जाता है, क्योंकि कॉर्पोरेट वगैरह अपना लोन चुका देते हैं। लेकिन जब बुरा वक्त आता है तो बेचारे वो नहीं चुका पाते हैं, तो जिसकी वजह से एनपीए होता है। तो फ्यूचर में भी तो अच्छा समय और बुरा समय आएगा ना, तो एनपीए तो फ्यूचर में भी होगा, लेकिन बैड बैंक उसको क्या करेगा, बैड बैंक उसको मैनेज करने के लेवल पे लेके आएगा। बैड बैंक का ये काम नहीं है कि वो एनपीए को जीरो कर देगा, बैड बैंक का काम है कि वो उसको मैनेजेबल लेवल पे लेके आएगा, ताकि अगर फ्यूचर में जब एनपीए और ज्यादा बढ़ जाएगा तो कम से कम उसको मैनेज करने वाली पोजीशन में हम लोग होंगे। तो ये इन्होंने इसका आंसर दिया है, विच, आई, मुझे लगता है काफी अच्छा आंसर है, ठीक है।
चलिए एडिशनल रीडिंग में हम लोग क्या क्या करने वाले हैं। यूके ने इंडिया का जो, यू वेरी वेल नो के इंडिया वालों के ऊपर उन्होंने सैंक्शंस लगाए थे कि आप अगर आप यूके में आते हो, ब्रिटेन में आते हो तो आपका 10 दिन का क्वारंटाइन लगाया जाएगा। उसके अगेंस्ट में इंडिया ने भी यही काम किया था। तो खैर अभी यूके ने इसको ड्रॉप डाउन कर लिया है। सुप्रीम कोर्ट ने EWS कोटा के बारे में सरकार से कुछ क्वेश्चन पूछे हैं। देखिए EWS कोटा, इसके लिए सरकार ने 8 लाख रुपए की लिमिट रखी हुई है, 8 लाख रुपए पर ईयर। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला है भैया आप 8 लाख के फिगर तक पहुंचे तो कैसे पहुंचे ये बताओ, क्योंकि जिसकी इनकम 8 लाख से कम होती है उसको EWS कोटा में रखा जाता है। अब सरकार ने ये सरकार से पूछा है सुप्रीम कोर्ट ने, आप पहले तो ये बताओ कौन सी आपने ऐसी स्टडी की थी जिसकी वजह से आप 8 लाख फिगर पे पहुंचे हो, उस स्टडी का नाम मुझे बताओ, ठीक है। तब जो है, क्योंकि ये जो भी जो EWS वाला कोटा वाला इशू है ना, अभी ये सुप्रीम कोर्ट के अंदर चल रहा है, तो इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने सरकार से ये सवाल पूछा है। जो हमारा one hundred and third and and third one hundred and third constitutional amendment था, उसमें हम लोगों ने 2019 में 10% का EWS कोटा यहाँ पे जोड़ा था। 8 लाख रुपए की इनकम अगर किसी की कम होती है वो EWS से फायदा उठा सकता है। खैर अगला क्वेश्चन है वो, वो जीएसटी ड्यूज को लेके है, क्योंकि आ, जो स्टेट्स को कंपनसेशन देनी होती है जीएसटी एक्ट के अंडर, सरकार के पास पैसा नहीं था, इसलिए सरकार क्या कहते हैं सेस लगाती है। तो उसके बारे में ही है कि 40,000 करोड़ रुपए स्टेट्स को दिया जा चुका है through GST and all that, ठीक है। उसके अलावा जो 8th स्टैंडर्ड में एडमिशन लिए जाते हैं आरआईएमसी स्कूल्स में, है ना, इंडियन मिलिट्री कॉलेज, यहाँ पे जो है वो गर्ल्स भी अभी यहाँ पे एग्जाम दे सकती हैं, अभी तक सिर्फ बॉयज़ दे सकते थे, तो एक यहाँ पे अच्छी न्यूज़ है। उसके अलावा अफगानिस्तान को लेकर एक छोटा सा इशू है, ये आज का एडिटोरियल है, अगर आपके पास समय हो तो आप इसको भी पढ़ सकते हो, अदरवाइज जो एडिटोरियल आज हम लोगों ने करवाया है that is more than sufficient, ठीक है। उसके अलावा second wave is not over, health ministry ने ऐसा कहा है। किलिंग द चिल्स, ये क्या है, मलेरिया के बारे में है, कल भी हम लोगों ने पढ़ा था ना मलेरिया वैक्सीन के बारे में, उसी के बारे में आर्टिकल है, ठीक है, इसको भी आप देख सकते हो। चलिए that is all for the day, thank you very much, all the best and जय हिंद।